Good afternoon friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं ध्रुव धनखड़, फॉर्मर SBI PO, आज फिर से आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट reasoning का सेशन लेकर आया हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं, मेंस के MISCELLANEOUS QUESTIONS इस सीरीज में हम डेली डिस्कस कर रहे हैं, डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब इसके अलावा जो बाकी कंप्लीट शेड्यूल है आप लोगों के स्क्रीन पे है, सभी के सभी अच्छे से इस शेड्यूल को फॉलो कीजिए। अगर अभी तक आपने फॉलो करना नहीं स्टार्ट किया है, प्री के लिए, मेंस के लिए, सभी के लिए कोर्सेज चल रहे हैं, अनअकैडमी पे भी है, यूट्यूब पे भी है। और इसके साथ साथ ही जो टेलीग्राम चैनल है हमारा V I R T U O U S virtuous, same name से है, इसको भी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। अब जो रेगुलर फॉलोअर है, हाँ जी, रिक्वेस्ट करूँगा सिर्फ रेगुलर फॉलो ही फॉलोअर जो हैं वो इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा और मैं आपको व्हाट्सएप का जो हमारा स्टडी ग्रुप है उसमें ऐड कर लूँगा। ठीक है, तो बातें खूब हो चुकी है, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने एक शॉर्ट पजल है ब्लड रिलेशन पे, पॉज करके जल्दी से अटेम्प्ट कर लीजिए। चलिए, I hope आप लोगों ने अटेम्प्ट कर लिया है। Let's see क्या दिया हुआ था सवाल में। Eight persons belong to the same family. ठीक है sir, it is a three generation family with three couples. तो कितनी जनरेशन है? एक, दो, तीन जनरेशन है। कपल्स कितने हैं सर? तीन कपल्स हैं। ठीक है, ये जो डबल एंडेड एरो है इसके लिए कपल के लिए यूज कर लेते हैं। ये तीन लाइन क्या तीन जनरेशन बता रही है। ठीक है sir, M is the father of T. M किसके फादर हैं? टी के फादर हैं। ठीक है sir, M is the father of T, इससे स्टार्ट कर लेते हैं। M is the father of T. T के बारे में क्या बोल रखा है? T is the sister of S. T is the sister of S. ठीक है सर, और क्या बोल रखा था? P is the son of S. P is the son of S. O is the son in law of M. O क्या है? एम के सन इन लॉ है। ओ एम के सन इन लॉ है। तो एम का सन इन लॉ एक तो ऐसे भी बन सकता है टी से शादी हो, हो सकता है एस से शादी हो, अभी श्योर नहीं है, आगे बढ़ते हैं। Q is the aunt of P. Q क्या है? पी की आंट है, तो अभी इसका भी श्योर नहीं है। R is the mother of Q, ये भी श्योर नहीं है। हाँ जी, ये देखिए N is married to T, इससे सर सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएगी। N is married to T, तो एन हो गया टी का हस्बैंड। अब देखिए ऊपर जो आपकी बात मिसिंग जो बातें थी वो कंप्लीट करने का समय आ चुका है। O is the son in law of M. अब ओ कैसे सन इन लॉ बनेगा एम का? सर ये तो एन है, दूसरी पॉसिबिलिटी है कि सर यहाँ पर आ सकता है ओ प्लस करके आ जाए, ये क्या आ जाए माइनस आ जाए। आ सकता है कि नहीं आ सकता? हाँ तो सकता है सर, बिल्कुल आ सकता है। और क्या दे रखा था? तीन कपल्स के बारे में बात की थी सर, दो कपल तो ऑलरेडी आ चुके हैं। और क्या दिया हुआ था? पी is the सन, ठीक है। Q is the aunt of P. अच्छा जी, क्यू क्या है? आंट है पी की, और R is the mother of Q.
अच्छा क्यू आंट है, आर मदर है, तो ठीक है आर मदर है तो आर यहाँ पर आ जाएंगी और इनकी मतलब सिस्टर हो जाएंगी। टी और एस की क्या बन जाएंगी, सिस्टर बन जाएंगी। सॉरी क्यू लिख रहा हूँ मैं, हाँ पी नहीं क्यू, क्यू क्या बन जाएगी, आंट बन जाएगी पी की। बन गई कि नहीं बन गई? बिल्कुल बन गई सर। तीन कपल्स चाहिए थे, तीन कपल मिल गए, एक दो तीन, तीन कपल मिल गए सर, तीन जनरेशन आ गई और सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपकी क्या हो गई, फॉलो हो गई। सिंपल। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए कुछ कोडेड इनइक्वालिटीज के क्वेश्चन है, बारी बारी से अटेम्प्ट कर लेते हैं। Let's see क्या दिया हुआ है आपको, कोड्स के फॉर्म में कुछ दिया हुआ है, बारी बारी से लिख लेते हैं। सर इस साइन का मतलब क्या है, ग्रेटर देन, ठीक है सर। इस साइन का मतलब क्या है सर, लेस देन, ठीक है सर। अब इस ये अगर कर रहा है फॉलो तो इनमें से कौन सा करेक्ट होगा ये आपको बताना है। इसका मतलब क्या था, लेस लेस, इसका मतलब क्या था, लेस ग्रेटर, इसका मतलब था ग्रेटर लेस, और ये इसका मतलब क्या था, not greater than, not greater than then less than equal less than equal. चलिए देख लेते हैं, देख लेते हैं। P is greater than Q, P is greater than Q, बिल्कुल आ रहा है sir. R is greater than Q, R is greater than Q, ये भी आ रहा है sir. P is greater than Q आ रहा है और R is greater than Q आ रहा है, ठीक है सर। यहाँ पर आ रहा है क्या P is greater than Q? नहीं आ रहा है सर। यहाँ पर आ रहा है P is greater, R is greater than Q भी आ रहा है। और क्या आप क्यू और पी के अंदर, आर और पी के अंदर कोई रिलेशन बैठ रहा है क्या? आर और पी के अंदर कोई रिलेशन बैठ रहा है? नहीं बैठ रहा सर, तो ये अभी तक सही आ रहा है, ठीक है सर। ये तो डायरेक्टली, ये तो सीधा ही गलत हो गया, ये तो ऐसी बात हो गई। अब यहाँ पर क्या था, पी और आर में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं था, पी और आर में कोई डायरेक्ट, ये भी यहाँ पर नहीं बैठ रहा है। आपका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर, अगर तीसरा ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपके सामने है, जल्दी से वही सेम चीज़ करेंगे, पॉज करके अटेम्प्ट कर लीजिए। I hope आप सभी ने अटेम्प्ट कर लिया है। लेस इक्वल, इसका मतलब क्या है, not less, मतलब ग्रेटर इक्वल। अब ठीक है सर, स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं ये क्या दे रखा था, लेस, ये क्या दे रखा था, ग्रेटर, ये क्या था लेस इक्वल, ये क्या था ग्रेटर इक्वल, इसका मतलब है not equal, not equal, अच्छा सॉरी ऐसे लिखेंगे, not equal, इसका भी मतलब क्या हुआ, not equal, ठीक है सर। इसका क्या मतलब है सर, इसका मतलब है not less than, that means greater equal, that means greater equal, ठीक है सर। एक बार फॉलो कर लेते हैं। P less than equal Q है, P less than equal Q आ रहा है क्या, नहीं आ रहा। P less than equal Q आ रहा है क्या, इसमें तो आ रहा है। Q greater than equal R आ रहा है क्या, इसमें आ रहा है, तो अभी इसमें इसको चेक करना पड़ेगा सर। Not equal ये बार हो गया sir. P P less equal Q आ रहा है क्या, आ रहा है सर। और Q greater equal R आ रहा है क्या, Q greater equal R आ रहा है क्या, बिल्कुल आ रहा है सर। पर इसके अलावा एक चीज़ और बताओ, पी और आर में रिलेशन आइडेंटिफाई कर पा रहे हो यहाँ पर? पी और आर में बिल्कुल आ पा रहा है, पर सर इसमें तो नहीं आ पा रहा। अब इसमें भी था पी और आर में रिलेशन नहीं कर पा रहे सर, ये आ गया आपका आंसर, ऑप्शन नंबर बी आ गया। चलो पॉज करके अटेम्प्ट कर लो फटाफट से। चलो let's see. अब यहाँ क्या दे रखा था, ग्रेटर देन, ये क्या था, less than, greater than, less then, greater than, less then, not equal, not equal, can not be determined, ठीक है। डज नॉट इम्प्लाई बोला है, ये अगर ट्रू है तो इसमें से कौन सा इम्प्लाई नहीं होता है सर? तो P greater Q, P greater Q तो आ रहा है sir, R greater Q, R greater Q भी आ रहा है, तो ये तो इम्प्लाई हो रहा है, तो ये तो आंसर नहीं आएगा। पी ग्रेटर क्यू, ये पी लेस क्यू है, ये डज नॉट इम्प्लाई आ रहा है। और यहाँ पर दे रखा था आर ग्रेटर, ये इसमें तो अभी कांट से, पर इसमें ये तो कह ही सकते हैं ना पी ग्रेटर क्यू वाली बात तो, क्योंकि पी ग्रेटर क्यू है, पी ग्रेटर क्यू है और यहाँ पे पी लेस क्यू आ गया, तो ये तो hundred percent does not imply. अब इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकते, नॉट इक्वल में कई चीज़ें आ जाती है, कोई भी रिलेशन बैठ सकता है, तो एग्जैक्टली आप नहीं बोल सकते कि डज नॉट इम्प्लाई। इम्प्लाई के बारे में बोल सकते हैं पर डज नॉट इम्प्लाई कैसे बोल सकते हैं, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, नॉट इक्वल का मतलब क्या हुआ, ग्रेटर भी हो सकता है, लेस भी हो सकता है, दोनों ही पॉसिबल है, ठीक है। इक्वल नहीं है, ग्रेटर भी हो सकता है, लेस भी हो सकता है, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। चलो एक छोटा सा input output का सवाल है, फटाफट से सॉल्व कर लो, बहुत ही सिंपल सा सवाल है। चलो आई होप आप सभी ने अटेम्प्ट कर लिया। लेट्स सी स्टेप वन से स्टार्ट करते हैं, कैसे जमाए, कैसे जा रहा है सर, क्रिकेट क्रिकेट क्रिकेट। आगे आप देखो तो ऐसे सेकंड से पहले क्रिकेट यहाँ पे जमा, फिर मैचेस, फिर रिंग, फिर टीम, फिर जर्सी, फुटबॉल, इस तरह से जम रहा है। मतलब cricket, matches, ring, team, jersey, football, left side से। राइट से देखो तो कैसे जम रहा है, fifty five, twenty five, twenty, forty eight, eighty nine, इस तरह से जम रहा है। मतलब यहाँ से यहाँ चेक करो राइट टू लेफ्ट, और इसमें लेफ्ट टू राइट चेक करो, वर्ड्स के लिए लेफ्ट टू राइट और नंबर्स के लिए राइट टू लेफ्ट। अब जम कैसे रहा है सर, नंबर्स का थोड़ा सा ईजियर दिख रहा है अगर आप देखें तो पचपन, पच्चीस, बीस, तीनों की तीनों क्या है सर, फाइव से डिवाइडेड, फाइव के मल्टीपल हैं, ठीक है। और जम भी कैसे रहे हैं सर, आ, बड़े वाला सबसे पहले आया, बड़े वाला डिसेंडिंग ऑर्डर में जमा है, ठीक है सर। और उसके बाद है फोर्टी एट, एटीन और नाइन, ये क्या आ गया सर, नाइन का है क्या, नहीं नाइन का तो नहीं है, ये थ्री का आ गया, ठीक है, ये थ्री का मल्टीपल आ गया। फिर उसके बाद पहले फाइव के मल्टीपल जमा दिए, फिर थ्री के, और इनको भी कैसे जमाया, डिसेंडिंग ऑर्डर में ही जमाया, राइट टू लेफ्ट, ठीक है सर, हो गया। यहाँ पर आ जाते हैं सर, नंबर ऑफ लेटर्स एक दो तीन चार पाँच छः सात, नहीं एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, एक दो, नहीं, नंबर ऑफ वॉवल्स एक दो, एक दो, एक, एक दो, doesn't make sense. Last letter T S G M, नहीं लास्ट लेटर भी नहीं बैठा। सेकंड आर ए आई हम्म, ये भी नहीं बैठ रहा, तो कैसे जमा रहा है? देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अनयूजुअल है। ये फोर, फोर्थ जो लेटर है हर वर्ड का, हर लेटर का जो फोर्थ वर्ड है उसके बेसिस पे जमाना है। तो इसमें फोर्थ लेटर कौन सा है? सी। इसमें फोर्थ लेटर कौन सा है? सी। इसमें फोर्थ लेटर जी, इसमें एम, इसमें एस और इसमें टी। अब आप देख सकते हैं, मैं लिख देता हूँ अलग से यहाँ पर। लेट्स सी, एक मिनट के लिए वेट कीजिए, अच्छे से शो कर देता हूँ ये चीज़। हम्म, कैसे जमाया गया है। C C G M S T, तो ये बिल्कुल अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जम गया। अब सेम वालों के साथ क्या हुआ, जो बड़ा है, जो छोटा है वो पहले आ गया, बड़ा है जो बाद में आ गया, बस इतनी सी बात थी। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के, सेम वाले अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के, बाकी फोर्थ लेटर के बेसिस पे कैसे जमा दिया, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर डिक्शनरी के according, C C G M S T, ठीक है। तो ये आया फोर्थ लेटर के अकॉर्डिंग। इसमें क्या हुआ, पहले फाइव के मल्टीपल्स को जमाया डिसेंडिंग ऑर्डर में, देन थ्री के मल्टीपल्स को जमाया है डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो ये कुछ सवाल थे, आई होप आप सभी ने एंजॉय किया। तो जाने से पहले फिर से रिमाइंड करवाऊंगा, कंप्लीट शेड्यूल आपके सामने है। ये छोटा सेशन था, बाकी मेरे जो सेशंस रहते हैं या फिर बाकी जो सिंह सर के जो क्वांट्स के सेशन रहते हैं जनरली एक घंटे के रहते हैं। एक छोटा सेशन है, कुछ दिन और चलेगा, फिर नेक्स्ट मंथ से मे बी एट्थ या नाइन्थ से मैं शेड्यूल पूरा चेंज करूँगा। प्री का नया कोर्स हम लाने वाले हैं। इस कोर्स को हम आ, मैं काफ़ी ऑलरेडी हो चुके हैं। मेरा टारगेट वैसे तो था तीस, राउंड अबाउट थर्टी इसके शॉर्ट सेशंस लाने के, थर्टी तब तक अगर कंप्लीट हो जाएंगे आराम से, तो उसके बाद फिर हम प्री का सेशन स्टार्ट करेंगे और वो बड़ा रहेगा थोड़ा सा, फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स का तो एटलीस्ट रखेंगे। और कोशिश करेंगे हम लाइव जाने की, कोशिश करेंगे कि वो सेशंस लाइव रहें, ठीक है। तो इन सेशंस को अच्छे से फॉलो कीजिए। टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। और साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट रहेगी यार, जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए, टाइम मत वेस्ट कीजिए, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस कीजिए, जिससे कोई भी नया वीडियो हम आपके लिए लेकर आए तो उसका डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब जाने से पहले फिर से रिमाइंड करवाऊंगा, डिस्क्रिप्शन में जितने भी स्टूडेंट्स को डाउट है कि सर करंट अफेयर्स के साथ क्या किया जाए, क्वेरी है कि सर कहाँ से पढ़ा जाए, तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है अफेयर्स क्लाउड के, अफेयर्स क्लाउड का एक लिंक है, उसको फॉलो कीजिए, जाके देखिए। उनका एनुअल सब्सक्रिप्शन मात्र दो सौ सत्तर रुपये, ओनली टू सेवेंटी रुपीज़ में है। बिल्कुल सही सुना है आपने, सिर्फ दो सौ सत्तर रुपये में पूरे साल का जो करंट अफेयर्स है आपका कवर हो जाएगा। इतना एक्सटेंसिवली रिसर्च कंटेंट है, आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो उसको जाके देखिए, जाके सब्सक्रिप्शन बाय आउट कीजिए। और बाय आउट करते टाइम अगर टू सेवेंटी रुपीज़ में आप सब्सक्रिप्शन चाहते हैं तो हमारा रेफरल कोड यूज़ कर लीजिएगा। बता देता हूँ, रेफरल कोड हमारा चैनल का ही नेम है, V I R T U O U S. बिल्कुल मत भूलिएगा, ये यूज़ करते ही आपका जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है टू सेवेंटी रुपीज़ में आप आराम से परचेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today's session. Have a great.